Rajya Sabha TV का ये बेहद ख़ास प्रोग्राम है Guftagoo, और Guftagoo में आज हैं हमारे साथ राइटर, publisher और festival director Namita Gokhale. Namita Gokhale. Namita Gokhale Bharat की प्रख्यात लेखिका, साहित्यकार और प्रकाशक हैं। Namita Gokhale को भारतीय साहित्य के पाठ्यक्रम में पक्षपात को समाप्त करने और सकारात्मकता और संघर्षशीलता के प्रतीक के रूप में जाना जाता है। 18 से ज़्यादा पुस्तकों का लेखन कर चुकी Namita Gokhale का जन्म 26 जनवरी 1956 को उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में हुआ। एक सफल लेखिका के तौर पर उनकी रचनाओं में कथा और कथेतर दोनों किस्म का लेखन शामिल है। Namita Gokhale ने कई पुस्तकों का संपादन और सह संपादन भी किया है। Namita Gokhale Jaipur literature festival की सह संस्थापक निदेशक भी हैं, जो विश्व का अपने ढंग का अकेला ऐसा साहित्य समारोह है जहां लेखक, पाठक, प्रकाशक वगैरह सबका जमावड़ा होता है।
पिछले सालों में मैंने इस उत्सव की उपमा कभी साहित्य के कुंभ से की थी तो कभी बरगद के पेड़ से। लिखने पढ़ने की संस्कृति हमारे भविष्य के समाज की धरोहर है। सरस्वती के भंडार की बड़ी पूरब बात, ज्यों खर्चे त्यों त्यों बढ़े, बिन खर्चे घट जात। Thank you.
बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
अब तो ये तेरहवां साल है Jaipur Literature Festival का। आ, आपसे ये जानना दिलचस्प होगा कि जब आप लोगों ने सोचा होगा कभी, बिल्कुल जब ये बीज रूप में रहा होगा ये विचार, तब किस तरह की आशंकाएं, एप्रीहेंशंस थे, और अब जब ये बारह से ज़्यादा, अब ये तेरहवां साल हो गया, तो ये सफ़र कैसा है?
ये साहित्योत्सव की जो इंस्पिरेशन हमें मिली थी, ये 2002 में मैंने आईसीसीआर के साथ एक first ever international festival of Indian literature इसको आयोजित किया था दिल्ली में और नीमराना में। उसमें दुनिया भर के भारतीय डायस्पोरिक राइटर्स जैसे कि वी एस नायपॉल, उन दिनों विक्रम सेठ और अमिताभ घोष भी हिंदुस्तान में नहीं रहते थे, ये सब आए और भारतीय भाषाओं के दिग्गज आए और इसके अलावा कई इंटरनेशनल राइटर्स। उसमें जो एक विवाद उठा उन दिनों 2002 में, क्वाइट रिसेंटली, ये ऐसी भावना थी कि भारतीय भाषाओं में कुछ खास साहित्य में नहीं हो रहा है। खुशवंत सिंह जी ने एक आर्टिकल लिखा था, Indian literature has, Indian languages have no vocabulary. I mean बहुत अजीब सी बात है ऐसा कहना। और सलमान रुश्दी ने भी एक एंथोलॉजी एडिट की थी जिसमें उन्होंने कहा था कि all the great writing is happening in English in India. बाद में उन्होंने इसको अपनी ओपिनियन को बदला था। तो उस वक्त और बहुत बड़े एडवांसेस मिल रहे थे अंतर्राष्ट्रीय लेखकों को और भारतीय भाषाएं मतलब अपना कर ही रही थी अपनी तरफ। तो मेरे मन में एक संकल्प आया कि ये जो भाषाएं हैं, भारतीय भाषाएं और अंग्रेज़ी, क्योंकि हम अंग्रेज़ी को भी एक भारतीय भाषा मानते हैं, इन क्योंकि यू यूके से ज़्यादा हिंदुस्तान में अंग्रेज़ी बोलने वाले लोग हैं, तो हमने एक संकल्प लिया था अपने मन में, अपने दिल में, कि ये जो एक लिटरेरी मोमेंट होगा हिंदुस्तान में, वो तब होगा जब सब भारतीय भाषाएं और अंग्रेज़ी एक दूसरे के साथ डायलॉग में हो, उनका वार्तालाप हो। इसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है ट्रांसलेशन। जब तक अनुवाद नहीं हो, और इसमें अंग्रेज़ी की का भी एक रोल है क्योंकि वो सबसे ब्रिज लैंग्वेज वही बनती है। तो उस सोच से जब हमें कहा गया कि आप इस फेस्टिवल में कुछ करिए, तो मतलब तेरह साल से पहले दो साल ये एक और फॉर्मेट में हो रहा था यही फेस्टिवल। फिर संजॉय रॉय और टीम वर्क्स आए, पर शुरू से मेरी मन की यही एक इच्छा थी कि भारतीय भाषाएं जो हैं उनको हम शोकेस करें, उनको प्लेटफॉर्म करें, उनका डायलॉग कराएं, और बाकी जो दुनिया भर की भी भाषाएं हों, क्योंकि अंग्रेज़ी की जो एक अहमियत है वो है भी और एक तरह से मतलब अच्छी भी है क्योंकि एक वर्ल्ड लैंग्वेज बन जाती है, पर उसमें बहुत प्रॉब्लमेटिक भी है। तो हम इसमें फ्रेंच, अरबिक, स्पेनिश, ये सब भाषाएं लाने की कोशिश करते हैं। रूसी अभी हम नहीं ला पाए, वो भी अगले साल लाएंगे। तो world literature, English literature, world literature, Indian literature, ये सब लाने मेरे मन में यही था। फिर इसके साथ William Dalrymple मेरे को डायरेक्टर हैं, उनके अलग पर्सपेक्टिव्स हैं हिस्ट्री पे, आर्ट पे, और संजॉय रॉय को थिएटर, तो ये सब चीज़ें जुड़ी और एक ये जो एक सपना था हमारे मन में, ये इस तरह से साकार हुआ कि कोई सोच ही नहीं सकता था। ये आई I mean mean, मैं कोई सोच पंद्रह साल पहले, तेरह साल पहले नीचे बैठते थे, कुछ लोग आते थे, बातचीत करते थे, बहस करते थे, पेपर में थोड़ा सा कोई मेंशन आ जाए हम बड़े खुश हो जाते थे, कोई टेलीविज़न आकर एक दो बाइट ले लेते हम खुश आ, उन हो जाते थे। उन दिनों में भी बहुत बड़े बड़े लेखक यहाँ आए, सलमान रुश्दी भी आए बिफोर द कंट्रोवर्सी, इयन मकीवन, बहुत बहुत अच्छे अच्छे लेखक आए। शुरुआत से वो हमारे फेस्टिवल की नीयत समझ गए थे और वो भारतीय भाषाओं के बारे में समझना चाहते थे, क्योंकि ऐसा और कोई देश नहीं है पूरी दुनिया में, पूरे विश्व में, जिसमें चौबीस, बाईस प्लस टू ऐसी भाषाएं हैं जिनकी हर एक की एक हिस्ट्री है, एक हेरिटेज है, एक धरोहर है। तो आई थिंक ये फेस्टिवल की पहचान यही बनी कि हम अपने आईने में अपने आप को देख रहे हैं, हम किसी का न्यूयॉर्क का या लंदन का अप्रूवल नहीं ढूंढ रहे थे।
हाँ, एक्चुअली मैं उसी पर आने वाला था। आपने कहा कि एक सपना था जो साकार हुआ। इसका मतलब ऐसा लगता है कि आपने दुनिया भर के लिटरेचर फेस्टिवल्स को देखते हुए उनमें से कोई एक प्रोटोटाइप को या कोई एक ऐसा मॉडल आपकी नज़र में रहा होगा कि जैसा दुनिया के एक शहर में होता है वैसा हमें हिंदुस्तान में करना है।
नहीं, कोई भी, मैं तो कोई लिटरेचर फेस्टिवल में गई नहीं थी, मैं तो दो तीन फेस्टिवल में गई थी, इसलिए हमने अपने मन से किया। पर हमने कहा कि कई बार उन दिनों और कई बार ये होता है कि हम विदेशी पत्रकार या विदेशी क्रिटिक्स को इम्प्रेस करना चाहते हैं। नहीं, मैं चाह रही थी हमारे लोग हमारी भाषा के साथ जुड़ें और और भाषाओं को भी समझें। तो इसकी जो ऑडेसिटी थी वो थी हमारी सेल्फ कॉन्फिडेंस कि हम किसी का अप्रूवल नहीं ढूंढ रहे, आप आइए हमारी बात सुनिए, अपनी बात कहिए। तो उससे जो एक इसकी अस्मिता बनी, वो अस्मिता लोगों को पसंद आई, क्योंकि नहीं तो वही एको चेम्बर में वही बातें वही बातें कितनी सी जाएं। दूसरी बात है कि इस मंच में मेरे लिए पर्सनली हर रेंज ऑफ आवाज़ यहाँ मैं उनको बड़े प्रेम से बुलाती हूँ। मैं कहती हूँ अपनी बात कहिए, मैं उनके साथ अग्री करूँ डिसअग्री करूँ इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, मगर अगर आप अपनी बात ज़रा रिस्पेक्ट के साथ कहें, ज़रा कन्विक्शन के साथ कहें और एकदम बेवकूफ़ी की बात नहीं करें पर ज़रा समझदारी की बात करें, तो यहाँ आके कहिए, सुनाइए, सुनिए। ये ये जो एक भावना थी ये लोगों के मन में आई। उन दिनों शुरू में जब हमने फेस्टिवल शुरू किया था, टाइम्स ऑफ इंडिया जो था वो हिंदुस्तान में प्रकाशित किताबों को रिव्यू तक नहीं करता था, और उन दिनों बहुत डमिंग डाउन हो गई थी वो कमोडिफिकेशन ऑफ न्यूज़ जो कहते हैं हर चीज़ में कि अमिताभ बच्चन अपने टोस्ट में कितना मक्खन लगाते हैं, इस टाइप की बातें होती थी।
जब अखबारों में ने भी पहचाना कि इन चीज़ों के लिए एपेटाइट है, क्योंकि उस वक्त कोई ऐसा हमें प्रूफ नहीं था कि ऑडियंस आएंगी, और हमने किया, बढ़ता गया कारवां हमारे साथ चलता गया। तो फिर वंस द न्यूज़पेपर्स रियलाइज्ड कि there is a appetite for real challenging intellectual stuff, तो उन्होंने भी हमारे साथ जुड़े, रिपोर्ट किया, रिव्यू किया। और एक बार भारत भारत के जितने स्टूडेंट्स हैं वहाँ बात फैली कि यहाँ जाओ तो बहुत सीखने को आता है, समझने को आता है। हमारे जो वॉलंटियर्स हैं पूरे हिंदुस्तान से और विदेश से लोग आते हैं वॉलंटियर बनने, क्योंकि उसमें से वो बहुत सीखते हैं। तो ये ऐसे कुछ जुड़ता गया, कुछ बनता गया। प्लानिंग थी भी और नहीं भी थी, पर यू कांट एक्सप्लेन ये फेस्टिवल कहाँ से आया और कहाँ जा रहा है।
बतौर बतौर festival director ये आपका भी कंसर्न रहता होगा कि जहाँ से शुरू किया था सफ़र वो बढ़ता ही जाए, एक स्टैग्नेंसी आ जाती है, चीज़ें रिपीट करने लग जाती हैं। अब अब एक फेस्टिवल है, एक रिचुअल की तरह हो, वो नहीं।
बिल्कुल नहीं, वो नहीं।
तो अगर आप शुरू के एक दो बरसों में ऑडियंस पार्टिसिपेशन का नेचर और लेवल देखें और आज देखें, इसको आप कैसे, अगर हमको कुछ ग्राफिकली किसी एग्जांपल से बताना चाहें तो आप बता सकती हैं कि कैसे आपने, जैसा कि अभी इनॉग्रल नोट में भी कहा कि शायद थर्टी परसेंट
ट्वेंट हाँ, eighty percent of our audiences are below twenty nine, ये हमारी स्टेटिस्टिक्स हैं।
बच्चे, eighty percent eighty percent
तो इससे audience, the nature of the audience has changed, इसलिए क्योंकि आजकल के जो यंग लोग हैं, बूढ़े भी पर यंग और भी ज़्यादा, वो कोई भी स्टेज में बोल रहा होता है वो अपने गूगल में देखते हैं, पढ़ते हैं, बैकग्राउंड पढ़ते हैं, तो उनकी समझ का दायरा बहुत ज़्यादा है। वो जो सवाल भी पूछते हैं यंग लोग, एक बहुत ही प्रसिद्ध प्रकाशक आई थी ऑस्ट्रेलिया से, उन्होंने बहुत ही खूबसूरत आर्टिकल लिखा कि अगर हिंदुस्तान में ऐसे यंग लोग हैं जो ऐसी बातें पूछते हैं तो ये देश का भविष्य तो कोई नहीं रोक सकता है। तो मुझे जो विश्वास है इस फेस्टिवल में इसलिए है क्योंकि यहाँ के जो यंग लोग आके सुनते हैं, स्कूल से आते हैं, कॉलेजेस से आते हैं, अपने जॉब से छुट्टी लेके आते हैं, तो जो अब्दुल कलाम ने कहा था इग्नाइटेड माइंड्स, तो ये इग्नाइटेड माइंड्स हैं और उनको एक मौका मिलता है कि नेट में तो देखो बड़ा एक स्टैटिक इम्पर्सनल होता है। जब आप अपनी आंखों से किसी के देखें, उनकी आवाज़ सुनें, उनको एज अ ह्यूमन एंटिटी पहचानें, तो दूसरे तरह का इंटरेक्शन होता है। तो बस मुझे यही डर है कि मेरी उम्र बढ़ती जा रही है, जितनी मैं कोशिश करती हूँ I listen in to the young people, but more and more our team gets younger, क्योंकि जब तक वो यंग लोग अपनी बात नहीं बताएंगे तो हमारा तो ज़माना गया।
हम तो अभी जो अंग्रेज़ी में एक फ्रेज़ मैंने सुना था, रिवर्स मेंटोरिंग, मतलब हम ही अब यंग लोगों से सीखते हैं। तो यहाँ मैं अपनी यंग टीम से, यंग लोगों से रोज़ कुछ ना कुछ नई बात सीखती हूँ। एक और बहुत इंटरेस्टिंग बात मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो यंग लेखक है उनकी उम्र गिरती जा रही है। अब तो 9-10 साल में 2-3 किताबें लोग छाप देते हैं। इस, ये मुझे ट्रेंड पसंद नहीं है। मुझे वो आते हैं मुझसे कहते हैं आप कि हमारी किताब आई है आप लॉन्च करिए। मैं कहती हूँ आप पहले 5-10 साल किताबें पढ़िए फिर लिखिए। पर तभी भी द फैक्ट इज़ कि young writers because of technology, because of the internet, वो अपनी किताबें पब्लिश करते हैं, अमेजॉन में डालते हैं, तो the engagement of the audience is quite different.
और यहाँ वो मौका है कि जब हम आपसे ये ज़रूर पूछें कि इस साल क्या नए फीचर्स हैं जो पिछले बरसों से कुछ अलग भी हुए हैं या उसी को आगे बढ़ाया गया है, इसके बारे में अगर आप हमको कुछ विस्तार से बताएं।
ये हर साल मुझसे लोग ये बात पूछते हैं और हर साल मेरा इसके लिए कोई जवाब नहीं होता है, क्योंकि वही मामला जो भी करंट इश्यूज़ हैं उनको हम लेते हैं। तो पिछले साल से मैंने ये डिसाइड किया था कि साइंस, टेक्नोलॉजी, इन चीज़ों में हमें बहुत ज़्यादा प्रोएक्टिव होना है। दुनिया इतनी जल्दी बदल रही है हमारी आंखों के सामने कि हम तो 3 साल पहले क्या हो रहा था उसको भूल जा रहे हैं और 5 साल पहले आगे क्या होगा उसको पहचानना असंभव है। तो जैसे इस साल कीनोट एड्रेस में मार्कस डुसोटॉय ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड क्रिएटिविटी पे बोला, या सर वेंकी रामकृष्णन पिछले साल आए थे, वो एक नोबेल लॉरिएट हैं लंदन से, उन्होंने जीनोमिक्स पे बोला। तो मेरी ये मेरा ये एफर्ट है कि जहाँ तक हो सके science, rational thinking, empirical thinking, ये बातें हम यंग लोगों को समझाएं। हाँ, मिथ, हिस्ट्री, इस पे भी हमारा फोकस है, हर चीज़ पे। जैसे किसने कहा था nothing human is alien to me, पर हमारा ह्यूमन का भी नहीं है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक, साइंस, क्योंकि जब हमें इतनी एक, it's a huge privilege to have a platform like this, हमें ये मंच मिला है, हमारे पास ये यंग ऑडियंसेस हैं, हमारे पास आउटरीच है, तो ज़रा बदलती दुनिया पे हम इनको कुछ दिखाएं, कुछ समझाएं, बड़े बड़े साइंटिफिक माइंड यहाँ लाएं। तो ये नया है और ये मेरा प्रयत्न है।
ये तो हुआ उसका थीमेटिक क्लासिफिकेशन या सब्जेक्ट्स की जो वैरायटी।
हाँ, हाँ,
हमको बताइए कि अलग-अलग 4-5 मंच हैं और कितने लोकेशंस हैं, उनमें जो डिस्कशंस हैं या बुक लॉन्चेस हैं, उसके अलावा और क्या-क्या चीज़ें हैं।
देखिए तीन चार छः साल हो चुके हैं हमने ये एक शुरू किया था, 7th एडिशन हमारा है जयपुर बुक मार्क। तो जयपुर बुक मार्क जो है ये हमारा एक पब्लिशिंग सेगमेंट है। तो दुनिया भर के जो प्रकाशक आते हैं वहाँ मिलते हैं, एक दूसरे से बातचीत करते हैं, एक राइट्स टेबल होता है, तो उसमें ज़रा ट्रांसलेशंस फैसिलिटेट होते हैं, भारतीय लेखकों को मौका मिलता है और जगह के लेखकों को एक ऐसा हिंदुस्तान के पब्लिशिंग सिनारियो समझने की कोशिश करते हैं। तो एक तो ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है जो ऑडियंसेस को दिखता नहीं है, क्योंकि ये बिहाइंड द सीन्स है, ये ज़्यादा बी टू बी या पब्लिशर्स बुक ट्रेड वालों का है, पर ये बहुत ही अच्छी तरह से चल रहा है। दूसरी बात है कि पॉपुलर culture में मेरा हमेशा विश्वास रहा है। कोई लोग कहते हैं आप बॉलीवुड सेलिब्रिटीज़ बुलाते हैं, हाँ बुलाती हूँ, क्योंकि बॉलीवुड का इस देश के माइंडसेट में, साइकोलॉजी में बहुत बड़ा रोल है और कहानियाँ कहने का, सुनाने का, नैरेटिव्स जो हैं, जॉइंट स्टोरीज, उसका बॉलीवुड को हम भूल नहीं सकते हैं। ऑन म्यूज़िक, राइटिंग, क्रिएटिविटी, तो ये जो बड़ी आर्टिफिशियल बाउंड्रीज और बैरियर्स होते हैं अलग अलग थीम्स और सब्जेक्ट्स में, इनको हम तोड़ते नहीं हैं, पर इनका ज़रा अदल बदल करके चाहते हैं कि पूरा विस्तार और सीमा ज़रा चैलेंज हो।
हम्म, हम्म। अभी हम लोग करीब करीब बातचीत के आखिरी हिस्से में पहुँचे हैं। नमिता जी, कुछ अपने बारे में भी हमको बताइए, आपकी जीवन की यात्रा कैसी, यानी आप पैदा कहाँ हुई हैं और लेखक बनने तक की आपकी एक बहुत ब्रॉड स्ट्रोक्स में कुछ हमें ब्रॉड स्ट्रोक्स में ही बताएं।
ये तो ब्रॉड स्ट्रोक्स में इतनी, अब I am 64, इतनी लंबी कहानी तो मैं संक्षिप्त में नहीं सुना सकती हूँ, पर I was born in Bandaria Bagh hospital in Lucknow in 1956।
<laughs>
फिर उसके बाद I grew up in between Nainital, क्योंकि मैं कुमाऊनी हूँ, नमिता पंत थी, एंड दिल्ली। और मुझे हमेशा भारतीय भाषाओं में इंटरेस्ट था, पर नॉलेज नहीं थी इतनी। फिर मैंने हिंदी में पढ़ना समझना सीखा। फिर आ, पहली किताब जब मैं 26 साल की थी मैंने लिखी, Paro ड्रीम्स ऑफ पैशन। और मैंने तो समझा था बस मैंने किताब लिख दी है। To my surprise I found कि लोग तो इस किताब से शौक हो गए थे, तुमने इतनी बदतमीज़ी की किताब कैसे लिख दी। मुझे तो नहीं लगा, पर ये बात ज़रूर है कि 35 इयर्स तक वो किताब हर साल छपती है, बिकती है, और एक नया जनरेशन उसको पढ़ के ज़रा हंसता है और समझता है ये ओल्ड लेडी ने इतनी शौकिंग किताब कैसे लिख दी। उसके बाद अब मैंने 18 किताबें लिखी हैं, उसमें 9 या 10 मैं खुद भूल चुकी हूँ। They are fiction, 9 to 10 books of fiction and other books on myth, mountains, travel. Himalaya पे मैंने काफ़ी लिखा है क्योंकि uh, मेरा दिल उन्हीं हिमालयों में बसा हुआ है।
और अगर अर्ली रीडिंग इम्प्रेशंस अगर देखें तो किन लेखकों के आपके ऊपर होंगे जो शुरुआती ब्रिंगिंग अप के पीरियड में आपके ऊपर किन लेखकों का ज़्यादा असर?
देखिए, बचपन में तो हम इनिड ब्लाइटन से शुरू करते हैं, ये समाज हमें उन दिनों डिकन्स पढ़ाता था, पर डोस्टोएव्स्की का मेरे ऊपर, टोल्स्टॉय और डोस्टोएव्स्की, ये दो लेखक हैं जिनका मेरे ऊपर बहुत ही बड़ा प्रभाव पड़ा। कैफ्का, टी एस एलियट। फिर बाय गुड लक हम जहाँ रहते थे उसके पास आईफैक्स हॉल में विजय तेंदुलकर के प्लेज हिंदी में आए थे और फिर मोहन राकेश, मोहन राकेश, विजय तेंदुलकर, आधे अधूरे और घासीराम कोतवाल, ऐसा जब मैंने देखा, सुना, समझा।
ये लखनऊ की बात कर रही हैं? हाँ, दिल्ली में।
नहीं नहीं, दिल्ली में। तो फिर आ, मैं वो आईफैक्स हॉल होता था हमारे घर के पास, वहाँ मैं रोज़ शाम को पहुँच के कुछ ना कुछ देखती थी, कुछ ना कुछ ग्रहण करती थी। तो तब मैं समझी कि भारत में क्या हो रहा है और ये अंग्रेज़ी वाले हमें क्यों खाली अंग्रेज़ियत में डाल रहे हैं। तो जब मैं कॉलेज में थी तो हमको चौसर पढ़ा रहे थे। अब मैंने कहा चौसर, ओल्ड इंग्लिश, ये मैं क्या न्यू इंग्लिश भी हमें नहीं चाहिए, तो ओल्ड इंग्लिश हमको सिखा रहे हैं। तो मैंने उस पेपर की जगह एक और पेपर कोशिश करने की, एक और पेपर समझने की कोशिश की जो था modern Indian literature in Hindi. पर उसकी वजह से एक बहुत बड़ा विवाद उठा और मैं अपना कॉलेज ख़त्म ही नहीं कर पाई, क्योंकि उन्होंने कुछ लंबी कहानी थी जहाँ मैं उसको पास नहीं कर पाई। तब से मेरा एक पैशन रहा भारतीय।
इस तरह आपने जो, जो उच्च शिक्षा है कहाँ से हासिल की?
आ, मैं दिल्ली नैनीताल में कुछ साल पढ़ी और फिर दिल्ली में माटर डेई में, और फिर जीसस एंड मैरी कॉलेज में, जहाँ मैंने शिक्षा तो प्राप्त की पर मुझे डिग्री नहीं मिली।
फिर आपने कहीं नौ
पर, पर फिर मैंने एक फिल्म मैगजीन शुरू की, सुपर, क्योंकि मैंने कहा अब छोड़ो ये सब पढ़ाई को, फॉर्मल एजुकेशन ख़त्म।
हाँ, उसका उसकी कहानी बताइए ज़रा।
तो एक हमने फिल्म मैगजीन शुरू की सुपर, ये पाँच छः साल चली, एक दो साल, एक दो साल नहीं, दो नहीं, बम्बई में।
दिल्ली में ही रह के?
इसके कई बार ये स्टार्डस्ट से कम्पीट करके आगे भी बढ़ गई थी, फिर वो बंद करनी पड़ी क्योंकि हम इतना समझ नहीं थी उसको चलाने की। फिर मैंने ये नॉवल लिखी Paro, फिर मैं नॉवलिस्ट बन गई। फिर वो नॉवल को बहुत वर्ल्ड एक्लेम मिला। फिर मेरी अगली किताब किसी ने छापने को कोई राज़ी नहीं हुआ क्योंकि वो अलग विषय में थी, और मैं हताश नहीं हुई, मैं लगी रही। तो सक्सेस फेलियर सब जगह है, देखा है, समझा है, और इसीलिए मैं और लेखकों के दर्द, उनकी एंग्जाइटीज समझ सकती हूँ।
हाँ, इसीलिए शायद अपने जो पब्लिक पब्लिकेशन का जो आपका एंडेवर है उसमें आप नए लेखकों को भी काफ़ी जगह देती हैं, ये हमें पता चला है। और आ, मतलब अपनी पब्लिशिंग में आप एक बिल्कुल अलग अप्रोच के साथ काम करती हैं।
हाँ, हम अनुवाद पे भी काफ़ी कंसंट्रेट करते हैं, पर जैसे यहाँ मनोरंजन व्यापारी आए हैं, मनोरंजन व्यापारी यहाँ चार साल पहले आए थे, इनको कोई नहीं जानता था, ये बांग्ला में लिखते थे, पर इस मंच में इनको एक मौका मिला, इन्होंने अपनी ऐसी पहचान बनाई कि आज वो जेसीबी प्राइज़ शॉर्टलिस्ट में हैं इन ट्रांसलेशन, डीएससी प्राइज़ में हैं, और उनको बहुत बड़े बड़े एडवांस मिल रहे हैं, आठ नौ भाषाओं में उनका अनुवाद हो रहा है। मिले थे अभी, उन्होंने कहा था दीदी यहीं शुरू हुआ। तो हम यही चाहते हैं कि बड़े लेखक और भी बड़े बन जाएं, मगर जिन लेखकों को अपनी पहचान ढूंढनी है वो ये आएँ, सुने, सीखें, बोलें, और शेयर्ड नैरेटिव्स जो हैं, ईच अदर स्टोरीज, इसको हम आगे बढ़ाएं।
हम देख रहे हैं कि कल शायद आपकी नई किताब पर चर्चा भी होगी, Jaipur Journals.
हाँ, उसका तो मैं बताना ही भूल।
भूल गई आपको।
Jaipur Journals के बारे में। जी, हम्म, मेरा ख्याल है कि वो इसी अनुभव पर कुछ केंद्रित है।
हाँ, तो ये यही कि क्योंकि मुझे ये समझ नहीं आता कि लेखक लिखते क्यों हैं, अपने परिवार को छोड़ के, अपने जॉब्स को छोड़ के, अपनी सेहत को छोड़ के हम लोग कुछ एक दूसरी लाइफ में, एक और ज़िंदगी में अपने लीन हो जाते हैं। हैं? वो क्यों होता है? उनके अंदर क्या मोटिवेशन होता है लेखक का कि वियोगी होगा पहला कवि, सुमित्रा नंदन पंत जी की कविता थी, या आज से निकला होगा गान, क्यों लिखते हैं लोग?
हाँ, आह से निकला होगा गान।
या एक minute, can I remember one line?
जी प्लीज़।
ये गालिब साहब ने शायद कहा था कि कोई रिंदर जिंदगानी और है, हमने लेकिन अपने दिल में ठानी और है। तो मुझे हमेशा यही लगता था कि हमने अपने दिल में ठानी कुछ और है। और मेरी तरह जो लेखक होते हैं वो क्यों अपनी पूरी ज़िंदगी वही कहानी समझ समझने में, समझाने में, लाइफ में कुछ पैटर्न्स ढूंढने में, मैं यहाँ फिक्शन की बात कर रही हूँ, लिटरेरी फिक्शन, पर हर लेखक कुछ इतना ज़्यादा देता है और उसको मिलता इतना कम है, चाहे फाइनेंशियल हो चाहे फेम हो। हाँ, सौ लोग में दो लोग उस शिखर में पहुँचते होंगे, पर जिस डेडिकेशन से, तो ये जो मैंने अपनी नई किताब लिखी है Jaipur Journals, ये ऐसे ही लेखकों के बारे में है। उसका डेडिकेशन है to all the untold stories in the world, और उसके जो पात्र हैं यहीं आपको हमारे जयपुर फेस्टिवल के लॉन्स में, हमारे स्टेज में बिहाइंड द सीन्स दिखेंगे और उनकी कहानियाँ शायद आप उसमें लोग उसमें अपनी कहानियाँ भी पहचान पाएंगे।
हम्म, हम्म। तो बहुत बहुत शुक्रिया नमिता जी, आपने हमारे लिए इतना समय दिया। अभी वक्त है कि अगर आप कुछ और कहना चाहती हो, जो कोई सवाल अगर मैंने नहीं पूछा हो मेले के बारे में, इस फेस्टिवल के बारे में।
आपने इतने अच्छे सवाल पूछे।
बहुत बहुत शुक्रिया। ये थी festival director, राइटर और publisher Namita Gokhale. Programme Guftagoo में कुछ कहना चाहते हो तो हमें लिखिएगा ज़रूर feedback dot R S T V at Gmail dot com पर।